सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का एक नए वीडियो में। तो आज है शरद पूर्णिमा, चंद्रोदय कब होगा, स्नान दान के साथ खीर रखने का समय भी आपको बताएंगे और दान में क्या चीजें दान देनी होगी और क्या चीजें नहीं दान करनी, इसके बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं, पूरा अपडेट, बने रहिएगा आप हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं। जी हाँ, हिंदू धर्म में शरद पूर्णिमा का दिन बहुत ही खास माना गया है। मान्यता है कि शरद पूर्णिमा साल में एकमात्र ऐसा दिन होता है जब चंद्रमा सभी सोलह कलाओं के साथ निकलता है। इस दिन चंद्रमा न केवल अपनी सोलह कलाओं के साथ चमकता है, बल्कि शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा की किरणों से अमृत वर्षा होने की मान्यता है। शरद पूर्णिमा को कोजागर पूर्णिमा और रास पूर्णिमा के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए जानते हैं शरद पूर्णिमा पर चांद कब निकलेगा, स्नान दान के बारे में और खीर रखने का समय भी जानेंगे। देखिए, ज्योतिष गणना के अनुसार पूर्णिमा तिथि आज सोलह अक्टूबर को सुबह आठ बजकर चालीस मिनट पर शुरू हो जाएगा और सत्रह अक्टूबर को शाम चार बजकर पचपन मिनट पर समाप्त होगा। ऐसे में आज सोलह अक्टूबर बुधवार को शरद पूर्णिमा मनाई जाएगी। लोग इस दिन व्रत भी रखते हैं। स्नान दान का समय जान लीजिए। शरद पूर्णिमा सुबह चार बज के बयालीस मिनट से सुबह छह बज के बाईस मिनट तक स्नान और दान का महत्व है। हालांकि पूरा दिन सुबह है तो आप स्नान दान कर सकते हैं, लेकिन आज के दिन राहु काल और भद्रा को छोड़कर किसी भी समय पर स्नान दान करिएगा। देखिए, शरद पूर्णिमा पर राहु काल और भद्रा का समय क्या है। पूर्णिमा को राहु काल दोपहर बारह बजे से डेढ़ बजे तक रहेगा। भद्रा का समय रात आठ चालीस से सत्रह अक्टूबर सुबह छह बज के बाईस मिनट तक रहेगा। आज शरद पूर्णिमा पर चांद निकलने का समय पांच बज के पांच मिनट शाम को होगा। तो शरद पूर्णिमा पर खीर रखने का समय क्या है, इसे जान लीजिए। शरद पूर्णिमा पर चांद की रोशनी में खीर रखने का उत्तम मुहूर्त सात बज के अट्ठारह मिनट होगा, क्योंकि इस दौरान रवि योग होगा। अगर इस समय खीर रखना संभव नहीं है तो खीर आठ चालीस से पहले रख दीजिएगा। आठ चालीस पर राहु काल हो जाएगा, भद्रा लग जाएगा। इस वजह से आठ चालीस से पहले सात बज के अट्ठारह मिनट के बाद से कभी भी आप खीर रख सकते हैं। खीर को किसी कपड़े से ढक दीजिएगा या जालीदार छलनी से ढक दीजिएगा, सबसे उत्तम रहेगा। अगले दिन सुबह खाना होगा। खीर का महत्व बहुत है क्योंकि शरद पूर्णिमा के दिन चांद की किरणों में उपचार के कुछ गुण भी पाए जाते हैं और जो शरीर और आत्मा को सकारात्मक ऊर्जा प्रदान करते हैं। यही कारण है कि शरद पूर्णिमा की रात को चंद्रमा की किरणों में खीर रखने की परंपरा है। चंद्रमा की किरणों में खीर में औषधीय गुण होता है। तो शरद पूर्णिमा पर आज इतने बजे मां लक्ष्मी आएंगी, टाइम नोट कर लीजिएगा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें इस साल शरद पूर्णिमा सोलह अक्टूबर को मनाई जा रही है। आज मां लक्ष्मी धरती पर भ्रमण करेंगी, धन धान्य का वरदान देंगी, गरीबों की गरीबी दूर करेंगी। तो बहुत कम लोग उनके आने का निश्चित समय जानते हैं, तो जरा आप भी जान लीजिएगा। पंडित प्रदीप मिश्रा ने वराह पुराण का हवाला देते हुए बताया कि शाम चार बजे से सात बजे तक प्रदोष काल में महारानी आएंगी। तो शाम सात बजे से रात नौ बजे के बीच लक्ष्मी और दरिद्रता एक साथ भ्रमण पर निकलती हैं। इस दौरान मां लक्ष्मी दो लोगों के घर नहीं जाती हैं। पंडित प्रदीप मिश्रा के अनुसार जिन लोगों के मुख्य द्वार पर हमेशा गंदगी रहती है, मां लक्ष्मी उनके घर में कभी प्रवेश नहीं करती। और साथ ही ऐसे लोगों को हमेशा मुख्य द्वार पर जल छिड़कना चाहिए, रंगोली बनानी चाहिए, दीपक जलाना चाहिए, सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए। वहीं पर आप शरद पूर्णिमा के दिन भूल कर भी इन चीजों का दान मत करिएगा। देखिए, नमक का दान आज के दिन आप बिल्कुल मत करिएगा, ना ही लोहे का सामान दान करिएगा, ना ही दही का दान करना चाहिए। तो ये आप विशेष ध्यान दीजिएगा। बाकी आप गुड़, चना या फिर आटा वगैरह दान कर सकते हैं आज के दिन, लेकिन ये तीन सामान दान मत करिएगा। बस इतना ही करना है। आज आठ बज के चालीस मिनट से पहले खीर छत पर चांद की रोशनी में जरूर रखिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछिएगा, उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। धन्यवाद।